Payroll सिस्टम समझते हैं अपन, नई कंपनी बनाते हैं, Hansa and friends company. Payroll, payroll system समझ ले, इसलिए Payroll नाम दिया है। स्टेट राजस्थान लिया, कंट्रोल ए करके क्विक सेव कर दिया। अकाउंट्स ओनली, इन्वेंट्री को नो कर देते हैं, इन्वेंट्री की भी जरूरत है नहीं है, GST की भी जरूरत है नहीं है। Payroll को यस कर दीजिए, स्टेचरी Payroll को भी यस कर दीजिए, क्योंकि इसमें टैक्स का पार्ट भी आता है, इसलिए ये Payroll स्टेचरी को भी यस करना जरूरी होता है। अब यहाँ पे पूरी कंपनी की डिटेल वगैरह आ जाती है और कंट्रोल ए करके उसको सेव करना होता है। कंट्रोल ए, ये भी स्क्रीन सेव हो गई। जब ये सिस्टम सेव हो जाता है तो हम क्रिएट पे जाते हैं और सबसे पहले हम बनाते हैं एम्प्लॉय ग्रुप्स। एम्प्लॉय ग्रुप्स मतलब डिपार्टमेंट, कौन सी डिपार्टमेंट का एम्प्लॉय है ये बनाना है। सैलरी सिस्टम बना रहे हैं, Payroll का मतलब क्या होता है, सैलरी सिस्टम। एक बना दिया ऑफिस स्टाफ, एक बना दिया सेल्स डिपार्टमेंट, एक बना दिया परचेज डिपार्टमेंट। जितनी बड़ी कंपनी होती है उतनी ही ज्यादा डिपार्टमेंट होता है, आर एन डी डिपार्टमेंट, इस तरह से डिपार्टमेंट बना दिए दो चार। फिर बनाना है एम्प्लॉय, जो भी अपना एम्प्लॉय है। यहाँ पे एफ ट्वेल्व करके जितनी डिटेल्स लेनी हो सबको यस कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा डिटेल वो फिर पासपोर्ट डिटेल, कॉन्टैक्ट डिटेल वगैरह यहाँ पर पूछेगा। जितनी बड़ी कंपनी होती है एम्प्लॉय की उतनी ज्यादा डिटेल रखनी पड़ती है कि उसका पासपोर्ट है कि नहीं है, पासपोर्ट कब एक्सपायर होने वाला है, कॉन्टैक्ट बेस पर रखा है तो कॉन्टैक्ट की पूरी डिटेल रखनी पड़ती है, एम्प्लॉय का ब्लड ग्रुप वगैरह रखना पड़ता है, Aadhaar card number, PAN card number, ये सारी डिटेल रखनी पड़ती है, पीएफ अकाउंट नंबर वगैरह सारा रखना पड़ेगा, ईएसआई डिटेल रखनी चाहिए और बड़ी कंपनियों में रखनी पड़ती है। एम्प्लॉय बना दिया जैसे अपन मिस्टर रमेश, और मिस्टर रमेश बनाया है, इसकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या है वो डालनी पड़ेगी, ठीक है। सैलरी डिटेल्स यहाँ नहीं डलेगी। जो ये अंडर था यहाँ पे इसका डिपार्टमेंट ले लेना है, अपन ने कर दिया भाई इसको सेल्स डिपार्टमेंट दे दिया मानो। फिर एम्प्लॉय नंबर क्या है, डेजिग्नेशन क्या है, फंक्शन क्या है, फिर लोकेशन क्या है, कहाँ पर बैठते हैं, फैक्ट्री में बैठते हैं या कौन सा एरिया उनको संभला रखा है वो लिख सकते हैं। मेल फीमेल जेंडर ले लेते हैं, date of birth, blood group, है ना, ये इस तरह से डिटेल्स ले ली अपन ने। अब क्या होता है, अब यूनिट ऑफ वर्क बनाएंगे। यूनिट भाई जैसे आवर्स, कितने आवर्स काम किया, ये आवर्स सेव कर दिया। यूनिट बनने के बाद में प्रोडक्शन, अटेंडेंस, अटेंडेंस में क्या बनेगी, एक तो बनेगी प्रेजेंट, अटेंडेंस टाइप, प्रेजेंट है तो क्या होगा, अटेंडेंस लगेगी उसकी, है ना। जब वो प्रेजेंट है तो कहलाएगा अटेंडेंस, और ओवर टाइम होगा तो कहलाएगा प्रोडक्शन। लीव पर है तो लीव विदाउट पे होगा, छुट्टी पर है, एब्सेंट है तो। और जब सिक लीव पर है, अपन ने कहा भाई दो छुट्टी आप ले सकते हो, बीमार हो तब अपन वो ले सकते हैं सिक लीव, उसके लिए लेते हैं लीव विद पे। तो अपन ने प्रेजेंट ली है, अटेंडेंस उसको ले ली है।
एक सिक लीव ली है कि भाई आप दो छुट्टी ले सकते हो बीमार हो तो, तो लीव विद पे छुट्टी का पैसा हमें देना है। ये बन गया। एक बना दिया ओवर टाइम, तो ओवर टाइम में क्या हो जाएगा, प्रोडक्शन बनेगा। पे हेड्स, पे हेड्स में क्या बनेगा, बेसिक पे। अब बेसिक पे है तो ये क्या है, इन हेड्स में से क्या लेना है, हेड्स में है अर्निंग फॉर एम्प्लॉइज, ये एम्प्लॉय के लिए अर्निंग है, अर्निंग फॉर एम्प्लॉइज। ये वेरिएबल है या फिक्स्ड है, कम ज्यादा हो सकती है तो वेरिएबल लेना है, और फिक्स होती है तो फिक्स ले लेना। ओवर टाइम को अपन वेरिएबल लेंगे, अभी ये फिक्स है, बेसिक पे तो फिक्स होती है भाई, इतना आपको देंगे मंथली तो फिक्स है, ये फिक्स्ड है। हमारे लिए ये एक्सपेंसेस इनडायरेक्ट है, कंपनी के लिए एक्सपेंसेस इनडायरेक्ट है। अफेक्ट नेट सैलरी, ये नेट सैलरी को प्रभावित करेगा क्या, यस करेगा। Name to be displayed in pay slip, जब उसको पे स्लिप अपन देंगे तो उसमें क्या नाम दिखाई देगा, बेसिक पे दिखाई देगा। कोई शॉर्ट नेम लिखना हो तो यहाँ लिखा जा सकता है। हाउस रेंट अलाउंस जैसे लेंगे तो यहाँ पे अपन एच आर ए ले लेंगे, name to be displayed in pay slip, H R A लेंगे उस समय शॉर्ट नेम। ग्रेजुएटी के लिए यूज होगा क्या, ये यस यूज होगा, ठीक है। इनकम टैक्स डिटेल डालनी है क्या, नहीं डालनी है। अब ये बेसिक पे किस बेस पर बनेगी, as per calendar period attendance, attendance के बेस पर लगेगी। और अटेंडेंस किस वाइज लगेगी, प्रेजेंट वाइज। और सैलरी किस वाइज बनेगी, मंथली, मंथली सैलरी उनकी बनेगी। और बेसिक कैलकुलेशन किस हिसाब से चलेगी, एज पर कैलेंडर पीरियड, जैसे ही मंथ पूरा होगा और सैलरी बनेगी, और सैलरी मंथली चलेगी इनकी। एक ले लिया अपन ने house rent allowance, earning for employees fixed है, एक्सपेंसेस इनडायरेक्ट है, अफेक्ट नेट सैलरी यस है, name to be displayed in pay slip, यहाँ शॉर्ट में नाम ले सकते हैं, एच आर ए ले लिया, हाउस रेंट अलाउंस। अब इसको कर देना है as computed value, computed value, as computed value. Computed value का मतलब है कोई फॉर्मूला लेने वाले हैं, on specific formula, basic pay के आधार पर। क्या है, अगर दस हजार तक है तो परसेंटेज अपन ने ले लिया फोर्टी परसेंट, और दस हजार से ऊपर है तो परसेंटेज ले लिया अपन ने थर्टी परसेंट। जनरली फोर्टी परसेंट का फॉर्मूला ही चलता है, लेकिन सिस्टम समझने के लिए हमने थर्टी परसेंट भी कम ज्यादा कभी लेना है तो ऐसे ले सकते हैं, समझाने के लिए ले लिया है। रियल में जो होता है जनरली फोर्टी परसेंट का ही रहता है। एक और ले लिया अपन ने ट्रेवलिंग अलाउंस, और ट्रेवलिंग अलाउंस को क्या ले लिया, अर्निंग फॉर एम्प्लॉइज फिक्स्ड है, हमारे लिए एक्सपेंसेस इनडायरेक्ट है, अफेक्ट नेट सैलरी को करेगा, और यहाँ पे ट्रेवलिंग अलाउंस आ जाएगा, टीए भी ले सकते हैं और ये ले सकते हैं, एज यूजर डिफाइंड वैल्यू भी हो सकता है और फ्लैट रेट भी हो सकता है। फ्लैट रेट यानी fix, as user defined value कम ज्यादा हो सकती है, तो अपन ने अभी क्या ले लिया, फ्लैट रेट पर रहेगा। फ्लैट रेट पर किस वाइज, मंथली अपन फिक्स कर देंगे भी ट्रेवलिंग का आपको इतना मिलेगा।
ओके, अब एक होगा ओवर टाइम। ओवर टाइम क्या होगा, ये भी अर्निंग फॉर employees रहेगा और ये भी वेरिएबल रहेगा, कम ज्यादा हो सकता है ओवर टाइम तो जितना वो करेगा उस हिसाब से हमारे लिए एक्सपेंसेस इनडायरेक्ट ही होगा। और कैलकुलेशन टाइप पे आ जाना है सीधा, और कैलकुलेशन टाइप ले लेना है ऑन प्रोडक्शन, और प्रोडक्शन में ओवर टाइम ले लिया और सेव कर दिया। एक और बनता है जैसे टारगेट अचीवमेंट। टारगेट अचीवमेंट यानी इंसेंटिव कह दो, कमीशन कह दो, टारगेट अचीवमेंट कह दो, एक ही बात है ऐसी। अर्निंग फॉर employees वेरिएबल रहता है, ये कम ज्यादा होगा, और ये हमारे लिए एक्सपेंसेस इनडायरेक्ट होगा। और ये रहेगा एज यूजर डिफाइंड वैल्यू। क्या रहेगा? As user defined value. अब जो ये सब बन रहे हैं ये एक्चुअली लेजर ही होते हैं। यहीं पे देखो अपन एक लेजर यहाँ से बना देते हैं सीधा, सैलरी पेएबल, मतलब सैलरी सीधा देंगे नहीं, पहले पहले क्या करेंगे, सैलरी पेएबल की लाइबिलिटी बनाएंगे, फिर ये पे करेंगे। तो सैलरी पेएबल, और ये इन हेड में नहीं आएगा, पे हेड में नहीं आके ये हमारा करंट लाइबिलिटीज हो जाएगा। यानी पहले सैलरी पेएबल की लाइबिलिटी खड़ी करेंगे, फिर सैलरी को पे करेंगे जब अटेंडेंस हो जाएगी उसके बाद में। अभी ये सैलरी की डिटेल बना रहे हैं अपन, एम्प्लॉय को क्या क्या फैसिलिटी देते हैं वो अपन बनाते हैं। Employ PF deduction at the rate twelve percent, employ statutory deduction. अब ये डिडक्शन जो है कितना परसेंट रहेगा, बारह परसेंट उसकी सैलरी से डिडक्ट होता है, बारह परसेंट एम्प्लॉय मिलाकर देता है। तो ये जाता है अकाउंट नंबर वन में और एक जाता है अकाउंट नंबर टेन में। अकाउंट नंबर वन में जो पैसा होता है वो व्यक्ति रिटायर्ड होता है तब एक साथ मिलता है, और अकाउंट नंबर टेन में जो होता है हर महीने पेंशन के रूप में मिलेगा उसको। तो पीएफ अकाउंट नंबर वन में ले लिया इसको, और ये हमारी करंट लाइबिलिटीज होती है क्योंकि हमने उसकी सैलरी में से डिडक्ट कर दिया है, ये हमें देना होगा उसके पीएफ के खाते में जमा कराना पड़ेगा, इसलिए वो हमारी लाइबिलिटी हो गई है। ये नेट सैलरी को प्रभावित करेगा, यस हो गया है। ये डिडक्शन का नेम सैलरी में यही रहेगा, ऑन करंट अर्निंग टोटल रहेगा। पंद्रह हजार तक अगर सैलरी उसकी बनती है तो परसेंटेज रहेगा बारह परसेंट, और पंद्रह हजार से ऊपर अगर सैलरी बनेगी तो उसका डिडक्शन रहेगा अट्ठारह सौ रुपये, यानी अट्ठारह सौ से ज्यादा डिडक्शन नहीं होता है। और ऐसे ही बनेगा एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन फॉर पीएफ, दो होते हैं, एक तो होता है three point six seven percent, बारह परसेंट टोटल कंट्रीब्यूट होगा, तो थ्री पॉइंट सिक्स सेवन जो है वो जाएगा अकाउंट नंबर वन में, और दूसरा हिस्सा जो होगा एट पॉइंट थ्री थ्री वो जाएगा अकाउंट नंबर टेन में, जो कि उसको हर महीने पेंशन के रूप में मिलेगा रिटायर्ड होने के बाद। अकाउंट नंबर वन में three point six seven percent employ statutory contribution, ये जाएगा अकाउंट नंबर वन में और ये हमारे लिए होता है expenses indirect on current earning total. Computation information क्या रहेगा, on current earning total, current earning total पर कितना, अगर पंद्रह हजार तक सैलरी है तो परसेंटेज है 3.67% और पंद्रह हजार से ऊपर सैलरी है तो वैल्यू हो जाएगी पाँच सौ इक्यावन रुपया। और कंट्रोल आर करके इस नाम को रिपीट किया अपन ने और यहाँ पे लिया 8.33% contribution, employ statutory contribution, account number 10 में जाएगा ये पैसा और ये हमारे लिए एक्सपेंसेस इनडायरेक्ट होगा। और ऑन करंट अर्निंग टोटल पर फॉर्मूला लगेगा, अगर पंद्रह हजार तक सैलरी है उसकी तो परसेंटेज होगा 8.33% और पंद्रह हजार से ऊपर सैलरी होगी वैल्यू होगी बारह सौ उनपचास, यानी बारह सौ उनपचास और पाँच सौ इक्यावन कितने हो गए, अठारह सौ रुपए। ये कंट्रीब्यूशन होगा और अठारह सौ रुपए ही तक ही उसका डिडक्शन होगा। ये सब हो गया। अब क्या करेंगे, गेटवे ऑफ tally में जाना है, अल्टर में जाना है, डिफाइन पे जाना है, सैलरी डिफाइन पे गए हम और सैलरी डिफाइन कर देनी है मिस्टर रमेश की, या तो सारे डिपार्टमेंट की कर सकते हो या पर्टिकुलर अलग-अलग स्टाफ की अलग-अलग कर सकते हो। तो सीखने के लिए अपन ने क्या एक ही स्टाफ बनाया मिस्टर रमेश, तो मिस्टर रमेश का ही सैलरी बना देते हैं। एक चार से क्या बना रहे हैं भाई, बेसिक पे कितना है, पंद्रह हजार है। हाउस रेंट अलाउंस कितना है, फोर्टी परसेंट अपने आप ले लेगा। ट्रेवलिंग अलाउंस, ट्रेवलिंग अलाउंस का मिलता है मानो हजार रुपए। फिर क्या है, house rent allowance, house rent allowance हो गया, ट्रैवलिंग अलाउंस हो गया, पीएफ का डिडक्शन, फिर पीएफ का कंट्रीब्यूशन, और अगर ओवर टाइम भी होता है तो अपन ओवर टाइम भी ले लेते हैं। ओवर टाइम का कितना हो गया, ओवर टाइम का मानिए हजार रुपया, चार सौ रुपया पर आवर्स मिलता है, टारगेट अचीवमेंट भी उनको मिलता है, ऐसा अपन ने माना। ये सेव हो गया। अब क्या होगा, वाउचर एंट्री में जाइए, एफ टेन अटेंडेंस, अटेंडेंस लेंगे अपन मई महीने की, है ना। रमेश की सैलरी प्रेजेंट कितनी है, अच्छा एफ टू करके डेट चेंज कर दीजिए, इकतीस पाँच कर दीजिए, इकतीस प्रेजेंट है मिस्टर रमेश का ही। ओवर टाइम कितना है, दस घंटा है मानो, ठीक है। ये हो गई उनकी अटेंडेंस इकतीस मई को। मई महीने की सैलरी बनाएंगे हम सीखने के लिए। अब सैलरी बनानी है, कंट्रोल एफ फोर किया, यहीं पे कर देना control F, auto fill, payroll voucher. क्या करना है, सैलरी बनानी कौन से महीने की, एक पांच से इकतीस पांच तक की, किसकी, मिस्टर रमेश की, ठीक है। कैश में बनानी है या सैलरी पेएबल की लाइबिलिटी बनानी है, सैलरी पेएबल की लाइबिलिटी हमें बनानी है पहले। ये सैलरी पेएबल की लाइबिलिटी उनकी बन गई।
और उसको पे कर देंगे F I payment, cash, salary payable बाईस हजार सात सौ, ये उनको पेमेंट कर दिया मिस्टर रमेश को। सैलरी स्लिप बनानी है, gateway of Tally display, payroll reports, pay slip mister Ramesh की ये बन रही है स्लिप। इतनी सैलरी उसकी बनती है, उसका ये डिडक्शन हो गया, उनको हाथ में इतना ही देना है बाईस हजार सात सौ, है ना, क्योंकि पीएफ का डिडक्शन हो गया। अभी इसको प्रिंट करके देना है तो कंट्रोल पी कर दीजिए, प्रिंट प्रीव्यू पे जाइए, अल्टर जेड जूम कीजिए, ये पूरी सैलरी स्लिप इस तरह से मिस्टर रमेश को अपन देंगे कि आपकी सैलरी, बेसिक सैलरी इतनी बनती है, एच आर ए इतना बनता है, टी ए का इतना बनता है, ओवर टाइम इतना बनता है, इतनी सैलरी टोटल बनती है, लेकिन पीएफ डिडक्शन हो गया आपका अठारह सौ रुपये, इसलिए बाईस हजार सात सौ आपको दिए जाते हैं। इस तरह से Payroll सिस्टम बनता है, सैलरी स्लिप बनती है। Payroll के लिए बहुत बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर भी आते हैं, बहुत सारी डिटेल रहती है। कई लोग खाली Payroll का ही काम करते हैं, कई बड़ी कंपनियां हैं जो बड़े अमेरिका वगैरह के लोगों के लिए Payroll का सिस्टम बनाती हैं। ये भी एक अच्छा काम है, लेकिन Payroll सिस्टम क्या होता है ये हमने सीखा छोटे रूप में। इसकी फर्दर और डिटेल भी हो सकती है, उसके ऊपर भी बाद में हम अलग से वीडियो बनाएंगे। प्रैक्टिस करनी है इसकी अच्छे से, उसके बाद ही आगे बढ़ना है अपने को।